वीडियो में बात करते हैं एक सुपर होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि हर एक होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर आसानी से अवेलेबल है। और सुपर इसलिए है कि हार्ट की सर्वश्रेष्ठ जितनी भी दवाइयाँ हैं उसमें से एक है आज की मेडिसिन एडोनिस वर्नेलिस, यानी हार्ट की हर एक समस्याओं में यूज की जा सकती है। और इसके इंडिकेशन क्या हैं, कौन-कौन से इंडिकेशन के बेसिस पर एडोनिस वर्नेलिस को लिया जाए, आज के वीडियो में यही बात करते हैं। और लास्ट में इस एडोनिस वर्नेलिस का यूज़ कैसे करते हैं। तो देखिए, जो एडोनिस वर्नेलिस है हार्ट की सर्वश्रेष्ठ होम्योपैथिक दवाओं में से एक है जो कि कई गंभीर समस्याओं के लिए प्रयोग की जाती है, यानी हार्ट की कई गंभीर समस्याओं के लिए प्रयोग की जाती है एडोनिस वर्नेलिस। और किसी भी दवा को उपयोग करने से पहले उसके लक्षणों को जानना ज़रूरी होता है, क्योंकि उसी लक्षण के बेसिस पर दवा सेलेक्ट की जाती है। तो इंडिकेटर लक्षण की अगर बात करें तो एकदम क्लियर हैं, आसानी से आप खुद ही पहचान सकते हैं इंडिकेटर लक्षण। तो पहला इंडिकेटर लक्षण इस तरह से है कि इन्फ्लुएंजा या गठिया रोग के दब जाने के कारण हार्ट की समस्या उत्पन्न हुई है। यानी ऐसे लोगों को जिनको गठिया रोग था या फिर इन्फ्लुएंजा था और किसी दवा के प्रभाव की वजह से गठिया या इन्फ्लुएंजा ठीक तो हो गया, लेकिन उस गठिया रोग के दब जाने के कारण हार्ट की समस्या उत्पन्न हुई है। तो पहला इंडिकेशन यही है कि suppression of influenza and rheumatism ना, तो रूमेटिज्म या उसके सप्रेशन की वजह से उत्पन्न हुई है। और दूसरा इंडिकेशन इस तरह से है कि हार्ट का fatty degeneration, जो रिपोर्ट आती है तो उसमें देखिए क्लियर लिखा रहता है कि fatty degeneration of heart. तो हार्ट का fatty degeneration होने के कारण हार्ट की पल्स अनियंत्रित और उसकी पावर कमज़ोर हो गई है। यानी जब भी हार्ट की पावर और उसकी जो पल्स है वो कमज़ोर हो जाए, हार्ट कमज़ोर हो जाएगा तो उसकी पल्स भी कमज़ोर हो जाएगी। तो इस वजह से fatty degeneration का ये इंडिकेटर लक्षण है। तो जिनको भी fatty degeneration की समस्या है उनके लिए भी सर्वश्रेष्ठ दवाओं में से एक है एडोनिस वर्नेलिस ना। तो जब भी fatty degeneration होगा, यानी जो हार्ट की वाल में जो फैट है वो डिजनरेट हो जाएगा तो समस्याएं क्रिएट होंगी। और तीसरा इंडिकेटर लक्षण है पेशाब खुलकर और सही मात्रा में न आने के कारण शरीर में सूजन उत्पन्न हो जाती है। यानी पेशाब पूरा खुल के ठीक से नहीं आता और कम मात्रा में आती है, इस वजह से शरीर में सूजन उत्पन्न हो जाती है, तो भी एडोनिस वर्नेलिस का यूज़ किया जा सकता है। तो तीसरा इंडिकेटर लक्षण है। तो देखिए, शरीर में सूजन तभी आती है जब शरीर में पानी इकट्ठा होने लगता है। तो जब भी पानी इकट्ठा होने लगे मतलब हार्ट की बीट कम है, पल्स रेट कम है, पल्स रेट कम है तो हार्ट ब्लड का सर्कुलेशन कम होगा और ब्लड का सर्कुलेशन कम होगा तो किडनी का फिल्ट्रेशन भी प्रभावित होगा। और चौथा इंडिकेटर लक्षण है शरीर की शक्ति कमज़ोर हो जाने के कारण हार्ट भी कमज़ोर हो गया है, इस वजह से पल्स भी कमज़ोर हो गई है। यानी शारीरिक शक्ति जिनको कमज़ोर लगे ना, अंदर से फीलिंग आती है कि हम कमज़ोर हो गए हैं, तो इस वजह से उनका हार्ट भी कमज़ोर हो जाएगा, पल्स भी स्लो हो जाएगी। और जब पल्स स्लो हो जाएगी तो ब्लड का सर्कुलेशन किडनी तक कम हो जाएगा, और कट जब किडनी तक सर्कुलेशन कम हो जाएगा तो पानी इकट्ठा होने लगेगा कोशिकाओं में, और जब पानी इकट्ठा हो जाएगा तो सूजन आएगी, तब स्वेलिंग आएगी। और पांचवा इंडिकेशन लक्षण की बात करें तो जल्दी जल्दी सांस लेने की इच्छा, ऐसा प्रतीत होता है कि चेस्ट में कुछ वजन जैसा रखा है ना, तो यानी हार्ट कमज़ोर है तो जल्दी जल्दी सांस लेंगे ताकि ऑक्सीजन की पूरी भरपाई हो सके। और इस तरह से जो हार्ट में जो Fatty degeneration है, इस वजह से सेंसेशन आता है कि चेस्ट में कुछ वजन जैसा रखा है। तो पांचवा इंडिकेटर लक्षण है। तो अगर ये सब इंडिकेटर लक्षण आपसे मैच करते हैं, इन पांच इंडिकेटर लक्षणों में से कोई दो तीन भी मैच कर जाएं, तीन मैच कर जाएं, तो आप इस दवा को ज़रूर लें। उपयोग कैसे करना है, बहुत आसानी से मदर टिंचर आप इसका ले लीजिए और सिंपल तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। ये जो एडोनिस वर्नेलिस का जो मदर टिंचर है, इसकी 20 बूंद एक कप पानी में डालकर तीन बार पीजिए। जो एडोनिस वर्नेलिस है होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर मिलेगा, 20 बूंद एक कप पानी में डालकर तीन बार पीना है ना। तो इसको लगभग एक महीने यूज़ करिए, उसके बाद बीच में एक हफ्ते का गैप दे दीजिए और गैप में आप एविना सेटाइवा होम्योपैथिक मेडिसिन आती है, आप उसको यूज़ करें एक हफ्ते, उसके बाद एक महीने फिर उसको यूज़ करें। इस तरह से तीन महीने में लगभग आपकी जो Fatty degeneration की समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। तो नहीं तीन महीने इसको यूज़ करेंगे तो एक एक महीने के गैप में एविना सेटाइवा का मदर टिंचर यूज़ करेंगे ना। तो जो Fatty degeneration की जो समस्या है, जो पल्स वीक है, जो चेस्ट में लगता है कि कुछ रखा सा है, तो इन सब समस्याओं से आसानी से निजात पाई जा सकती है। तो Fatty degeneration एक समस्या तो है, लेकिन उससे निजात होम्योपैथिक दवा से भी हो सकता है। तो इस तरह से आपने पूरा वीडियो देखा, जानकारी समझ में आई तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स को भी शेयर करें ताकि उनकी भी जानकारी बढ़े। और इस तरह से हम लोग एक दूसरे की जानकारी को बढ़ा करके जो बीमारियों की जो संभावना है, पॉसिबिलिटी है, उसको हम लोग कम कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने पूरा वीडियो देखा, thank you, धन्यवाद।